Hello friends, welcome back to my channel. I hope कि आप सब ठीक होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं KGMU BSc nursing 2022 के एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में आपको कंप्लीट बताने वाली हूँ कि आपके एप्लीकेशन फॉर्म कब आएंगे, आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहने वाला है, सीट मैट्रिक्स क्या होगी, किस तरीके से आप प्रिपेयर करें, सब कंप्लीट आपको मैं बताऊँगी। तो प्लीज़ चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना। और हाँ, अगर आप चाहते हो कि आप इसकी प्रिपरेशन करो, आपको एक गवर्नमेंट सीट मिल जाए KGMU में, आपको प्रिपरेशन करनी है तो प्लीज़ चैनल पे बने रहना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि लास्ट ईयर मैंने इसकी प्रिपरेशन कराई थी, एंड तक आपको प्रिपेयर कराया था, पूरा सिलेबस आपका कंप्लीट कराया था, तो इस ईयर भी मैं कराऊंगी, तो प्लीज़ चैनल पे बने रहना। आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो जो हमारा KGMU है, हमारा Kings George Medical University UP Lucknow में है। ये अपना सेपरेट एंट्रेंस कराती है हर साल BSc nursing में एडमिशन के लिए। लेकिन बहुत सारी यूनिवर्सिटी क्या करती है कि वो नीट का स्कोर भी यूज़ कर रही है, पिछले साल से नीट के स्कोर के बेस पे भी एडमिशन दे रही है। तो मेरी आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ नीट के फॉर्म को ज़रूर फिल करना, ऐसा मत करना कि नीट के फॉर्म को फिल ना करो, भले कितने भी मार्क्स आए, कैसा भी आपकी मेरिट जाए, लेकिन आपका अगर आपने फॉर्म को फिल करा है तो आपको एक सेफ साइड रहती है कि अगर बाई चांस कोई भी यूनिवर्सिटी ये कह देती है कि वो नीट का स्कोर यूज़ करेंगी तो आपके पास चांस होता है कि आप काउंसलिंग में पार्ट ले सकते हो। इसलिए प्लीज़ नीट का फॉर्म ज़रूर फिल करना। बाकी जैसे ही इसके फॉर्म आपके सेपरेटली आते हैं तो आपको चैनल पे अपडेट मिल जाएगा। आइए अब देख लेते हैं कि हमारा सीट मैट्रिक्स क्या रहने वाला है इसका। तो ये लास्ट ईयर का आपको सीट मैट्रिक्स है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑन टोटल आपकी 99 सीट्स हैं। वहीं आपकी बात करें तो 110 सीट्स पूरे टोटल में जा रही हैं आपकी। आपकी जो अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 40 सीट्स हैं, ओबीसी के लिए 27 है, एससी के लिए 20, एसटी 2, ईडब्ल्यूएस 10 है आपकी। अब बात आपकी जो ये सीट्स हैं ये आपकी थोड़ी बहुत ऊपर नीचे हो सकते हैं, क्योंकि हो सकता है कि आपकी इस ईयर सीट्स कुछ इंक्रीज़ कर दी जाएँ। अब बात कर लेते हैं इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। तो आपकी जो मिनिमम एज है वो आपकी 17 ईयर होनी चाहिए थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2022 की। वही बात करें आपकी 35 साल तक आपकी एज है तो आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं, 35 से ऊपर आपकी एज जा रही है तो आप फॉर्म फिल नहीं कर सकते। वही बात करें जो हमारे पीएच कैंडिडेट यानी कि फिजिकली जो डिसेबल पर्सन हैं उनके लिए 40 ईयर्स तक की रखी गई है यहाँ पे एज लिमिट। वहीं बात करें मिनिमम क्वालिफिकेशन की, तो आपकी टेंथ प्लस ट्वेल्थ जो आपको एक रिकॉग्नाइज बोर्ड से यानी कि मान्यता प्राप्त बोर्ड से आपने टेंथ प्लस ट्वेल्थ करा होना चाहिए। और आपके ट्वेल्थ में जो सब्जेक्ट है वो आपके फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश आपके होने चाहिए। इन आपके चारों को मिलाकर के जो आपकी परसेंटेज है ट्वेल्थ में 45% कम से कम मार्क्स आपके होने चाहिए। वही बात करें अगर हमारे जो रिजर्वेशन कैटेगरीज यानी कि S C S T candidates हैं, ओ बी सी कैंडिडेट है, उनके लिए 5% का रिलैक्सेशन दे रखा है, उनके लिए 45% रखा गया है यहाँ पे। अब बात कर लेते हैं इसकी हम नेक्स्ट चीज़ों की। तो आपको जो फॉर्म है, आपको जो पिछली बार इसकी फ़ीस थी वो 2000 रुपीज़ थी, तो चांसेस है कि 2000 ही रहेगी, लेकिन थोड़ा बहुत ऊपर नीचे इसकी फ़ीस में हो सकता है। वहीं जो इसके फॉर्म है वो ऑनलाइन आपके फिल किए जाते हैं और जो आपका पे-, पेपर होता है वो आपका पेन पेपर मोड में, यानी कि कंप्यूटर बेस्ड पेपर नहीं होता, आपका पेन पेपर मोड में आपका पेपर कंडक्ट कराया जाता है।
अब बात करें इसकी एग्जामिनेशन की, तो आप देख सकते हैं कि इसका जो एग्जामिनेशन सेंटर है वो सिर्फ लखनऊ में ही पड़ता है। अब ऐसा नहीं सोच सकती कि यूपी में कहीं भी इसके सेंटर पड़ जाएंगे, ऐसा नहीं होता है, सिर्फ लखनऊ में इसका सेंटर पड़ता है। और ये एमसीक्यू बेस्ड पेपर होगा, आपको 200 क्वेश्चन आपके आते हैं। वहीं बात करें इसकी निगेटिव मार्किंग की, तो कोई निगेटिव मार्किंग इसमें नहीं होती है और कोई भी स्टेट से स्टूडेंट्स को फॉर्म को फिल कर सकता है। तो ये तो आपका था कि यहाँ पे पेपर पैटर्न किस किस तरह का आने वाला है। आपका देख लेते हैं सिलेबस का। तो सिलेबस की बात करें तो आपके लास्ट ईयर से लास्ट ईयर तक तो आपकी फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी ही आते थे, लेकिन लास्ट ईयर थोड़ा सिलेबस को मॉडिफाई करा गया था, बहुत सारी यूनिवर्सिटी ने मॉडिफाई करा था। आपका नर्सिंग एप्टीट्यूड, आपका जनरल नॉलेज को भी ऐड कर दिया था। तो फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी तो आपको आपको इलेवन ट्वेल्थ की ही प्रिपेयर करनी है, एनसीईआरटी से प्रिपेयर करनी है। वही बात करें इंग्लिश की, तो आपको इंग्लिश में आपकी बेसिक इंग्लिश ही पूछी जाती है। जनरल नॉलेज इसमें आपको करंट अफेयर्स हो गया, आपको थोड़ा इस पर ध्यान देना पड़ेगा। वहीं बात करते हैं नर्सिंग एप्टीट्यूड की, तो आप अगर ये चिंता कर रहे हो कि नर्सिंग एप्टीट्यूड कैसे करके पढ़ना है, तो बिल्कुल चिंता मत करना। इसकी मैंने प्रीवियस में पूरी प्लेलिस्ट बना रखी है, अच्छे से मैंने पूरे हर क्वेश्चन वाइज आपको प्रैक्टिस कराया है, तो वहाँ से पढ़ सकते हो। बाकी कुछ भी इसमें अगर और एड ऑन होगा तो मैं आपको पूरा प्रैक्टिस कराऊंगी, उसकी प्लेलिस्ट है, जाके चैनल पर देख सकते हो। और वही मैंने इंग्लिश और जनरल नॉलेज के क्वेश्चन भी आपको प्रैक्टिस कराए हैं। तो ये आपका सिलेबस है कि इसमें क्या आने वाला है, physics chemistry biology general knowledge English and nursing aptitude. आप सबका ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट आपका आएगा। वहीं बात करें जो मिनिमम क्वालिफिकेशन मार्क्स हैं आपके, वो फिफ्टी परसेंट रखे गए हैं जनरल कैटेगरी के लिए, वहीं फोर्टी परसेंट रखे गए हैं आपके एस सी एस टी और ओ बी सी कैटेगरी के लिए। ये था आपका सिलेबस की बात कर लेते हैं। अब हमारा कंप्लीट यहाँ मैंने आपको बताया कि आपका एलिजिबिलिटी पैटर्न क्या रहने वाला है, आपकी एज लिमिट कितनी होगी, आपका सिलेबस कैसा रहेगा, सब कंप्लीट डिटेल मैंने यहाँ पे आपको दी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, आपके लिए हेल्पफुल रही हो, या फ्यूचर में चाहते हैं कि KGMU का फॉर्म फिल करना है, आपको वहाँ पे आपको गवर्नमेंट सीट चाहिए, तो प्लीज़ चैनल पे बने रहना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि जैसे ही इसके फॉर्म रिलीज़ होते हैं आपको सबसे पहला अपडेट इस चैनल पे मिल जाएगा। और ये वीडियो अच्छी लगी हो, आपके लिए हेल्पफुल रही हो, तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर ज़रूर करना अपने दोस्तों के साथ में। Thanks and have a nice day.